Hello everyone, welcome to our YouTube channel and this is Naveen Rana. दोस्तों, Uttarakhand uksssc समूह का कंप्लीट कोर्स हमने यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री में आप सभी के लिए शुरू करा है, जिसमें Uttarakhand gk सीरीज़ का लेक्चर नंबर टू आज हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो जिसने लेक्चर फर्स्ट नहीं देखा है तो हमारे यूट्यूब के प्लेलिस्ट में जाके वहाँ से आप लेक्चर फर्स्ट को पहले देख लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो आज की इस लेक्चर नंबर टू में हम जानेंगे Rivers of Uttarakhand, Uttarakhand की नदियों के बारे में आज हम यहाँ पे समझने वाले हैं। तो दोस्तों, एक एक नदियों को हम डिटेल से समझने वाले हैं। आप कितनी भी बुक को निकालिएगा दोस्तों, इतना डिटेल से आपको किसी भी बुक में नहीं मिलने वाले हैं, क्योंकि मैंने सारी बुक का जो है निचोड़ यहाँ पे मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। तो दोस्तों, एक एक नदियों को हम डिटेल से समझेंगे, जितने भी फैक्ट्स बनेंगे सारे हम समझेंगे। तो दोस्तों, 25 से 30 मिनट का ये वीडियो रहेगा, तो इसको एंड तक ज़रूर देखिएगा। आप इतनी जगह भटकोगे, इतनी सारी किताबों को देखेंगे दोस्तों, यहाँ पे आपको बने बने नोट्स मिल रहे हैं, बाद में आपको इसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं उत्तराखंड की रिवर्स के बारे में। तो सबसे पहले हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे काली नदी के बारे में। ठीक है दोस्तों, आज जो हम यहाँ पे समझने वाले हैं काली नदी को हम यहाँ पे डिटेल से समझने वाले हैं दोस्तों, और बहुत ही इंपॉर्टेंट नदी है ये हमारे उत्तराखंड की। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात हम यहाँ पे देखेंगे कि यह ओरिजिनेट कहाँ से होती है, कहाँ से ये नदी निकलती है, kali River. ठीक है, तो ओरिजिनेट है जो दोस्तों ये है लिम्पियाधुरा। ठीक है, लिम्पियाधुरा से लिपुलेख दर्रा। ठीक है, लिपुलेख पास आप सभी को पता है कि लिम्पियाधुरा एक जगह है जो कि लिपुलेख दर्रे के पास है, और ये कहाँ है, पिथौरागढ़ में। क्लियर हुआ इतना? कहाँ से निकलती है काली नदी? लिम्पियाधुरा। लिम्पियाधुरा कहाँ है? लिपुलेख दर्रे के पास। लिपुलेख दर्रा ये कहाँ है? पिथौरागढ़। पिथौरागढ़ से ये नदी हम ओरिजिनेट होती है। इसकी अगर लेंथ की बात करें, लंबाई कितनी लंबाई है काली नदी की? दो सौ बावन किलोमीटर। डायरेक्ट पूछा जा सकता है। ठीक है, कितनी लेंथ है इसकी? दो सौ बावन किलोमीटर लंबी है ये kali River. ठीक है, एंड कहाँ होती है, कहाँ जाती है एंड में? तो ये जो है घग्गर रिवर में मिल जाती है। किस रिवर में? घग्गर रिवर में मिल जाती है। कहाँ? यूपी में। ठीक है, यूपी में घग्गर रिवर में मिल जाती है। पर हमें तो सिर्फ उत्तराखंड में जाना है ना, उत्तराखंड में ये कहाँ पे, कहाँ तक है ये? तो ये जो उत्तराखंड में एग्जिट होती है लास्ट, तो ये टनकपुर चंपावत में। ठीक है, टनकपुर, टनकपुर कहाँ है? चंपावत में। तो अब यहाँ से क्या क्लियर हुआ आपको, ये kali River कहाँ से निकलती है? तो ये पिथौरागढ़ से निकलती है और कहाँ तक जाती है? चंपावत तक। क्लियर हो गया, यानी कि चंपावत के बाद यूपी में चली जाती है। पर हमें तो अपना उत्तराखंड पढ़ रहे हैं, तो हमें उत्तराखंड में क्या पता होना चाहिए kali River कहाँ से कहाँ है? यह है पिथौरागढ़ से चंपावत डिस्ट्रिक्ट तक। क्लियर हो गया आपको। आगे मैप की इससे देखते हैं, मैप में हम इसको डिटेल से समझते हैं दोस्तों।
ये आपका यहाँ पे पिथौरागढ़ है और यहाँ से दोस्तों ये यहाँ पे लिम्पियाधुरा है दोस्तों, ठीक है, काला पानी जहाँ को बोलते हैं। यहाँ से जो है ये नदी ऐसी, ये रिवर यहाँ आ रही है और यहाँ ये चंपावत है, ठीक है, आप यहाँ पे देख रहे हैं चंपावत, और चंपावत के बाद ये यूपी में चली जाती है। तो इस तरीके से यहाँ से kali River आ रही है, ठीक है। इधर क्या है दोस्तों, इधर ये नेपाल का एरिया है। आप यहाँ पे देखेंगे इस मैप में, देखिए इंडिया के मैप में ये हमारा उत्तराखंड है और ये लास्ट में जो है ये, ये हमारा जो है kali River है और इधर का एरिया क्या है, ये, ये नेपाल है, समझ रहे हो आप। चलो आगे। तो दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनते हैं इस kali River से सारे हम डिटेल से समझेंगे। तो चलिए पहले फैक्ट्स की तरफ चलते हैं। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं the Kali river also known as Sharda river, Kutiyangadi और महाकाली रिवर। यानी कि जो काली नदी है ये किस किस और नाम से जानी जाती है, शारदा रिवर, शारदा नदी के नाम से भी इसको जाना जाता है, कुटियांगड़ी और महाकाली नदी के नाम से भी इस काली नदी को जाना जाता है। डन हुआ ये पहला फैक्ट्स। यहाँ पे आप देख सकते हैं हिंदी में काली नदी जिसे महाकाली, काली गंगा, शारदा नाम से भी जाना जाता है। यहाँ तक डन हो गया दोस्तों। चलिए नेक्स्ट फैक्ट की तरफ चलते हैं। अपने ऊपरी मार्ग पर यह नदी नेपाल के साथ भारत की निरंतर पूर्वी सीमा बनाती है, जहां इसे महाकाली नाम दिया जाता है। क्लियर हुआ? नहीं समझे, इसको मैप से समझाता हूँ। आप यहाँ पे देखेंगे दोस्तों ये जो kali River है ये यहाँ आ रही है इससे, और इधर क्या है, नेपाल है। तो नेपाल इधर पूरब साइड से है, तो ये क्या बना रही है, नेपा-, नेपाल के साथ एक पूर्वी सीमा बना रही है। क्या बना रही है, सीमा बना रही है। ये एकदम यहाँ पे है, ठीक है। इधर नेपाल हो गया, यहाँ उत्तराखंड हो गया। तो ये क्या बना रही है, एक सीमा बना रही है, किसके साथ, नेपाल के साथ। इधर नेपाल है, ठीक है। तो वही इस फैक्ट्स में कहा गया है कि अपने ऊपरी मार्ग पर यह नदी क्या है, नेपाल के साथ क्या है, पूर्वी सीमा बनाती है, जहां इसे महाकाली कहा जाता है। क्लियर हुआ ये फैक्ट्स आपको, ठीक है। नेक्स्ट फैक्ट्स पे चलते हैं। यह नदी उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के मैदानी क्षेत्रों में पहुंचने पर शारदा नदी के नाम से जाना जाती है। समझ रहे हो, जब ये रि-, रिवर क्या नीचे आती है और ये उत्तराखंड की जो मैदानी क्षेत्र है और उत्तर प्रदेश के जो मैदानी क्षेत्रों पर जब ये नदी पहुंचती है तो वहाँ पे इसको किस नाम से जाना जाता है, शारदा नदी के नाम से जाना जाता है। यहाँ तक डन हुआ है दोस्तों, ठीक है। आपको बस ध्यान से सुनना है, ला वीडियो को एंड तक देखना है, आपको सारे फैक्ट्स जो है खुद ही याद हो जाएंगे दोस्तों। इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, आपको लिखने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। आप कोई भी बुक उठा के देखेंगे, उन सबसे मैंने जो भी निचोड़ है इसका, जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनते हैं वो मैंने यहाँ पे नोट्स के हिसाब से आपके लिए लेके आया हूँ, ठीक है। तो आपके नोट्स यहाँ से बने बने मिल रहे हैं, आपको सिर्फ पीडीएफ मेरे से लेनी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट फैक्ट्स क्या है यहाँ पे, काली नदी जो है उत्तराखंड राज्य की चार प्रमुख नदियों में से एक है, ठीक है, और इस कारण इसे उत्तराखंड के राज्य चिन्ह पर दर्शाया गया है। क्या समझे यहाँ से दोस्तों, आपने जो हमारा जो राज्य चिन्ह था ये आपको पता है, ऐसा कुछ है, उसमें चार नदियां हैं, ये वाला। तो ये जो चार नदियां थी इसमें जो हमारा राज्य चिन्ह है उसमें से एक नदी जो है काली नदी भी है। ये फैक्ट्स आपको पता होगा, अपने लेक्चर फर्स्ट में मैंने इसको समझाया था दोस्तों, ठीक है। जो हमारा राज्य चिन्ह है उसमें चार नदियां कौन-कौन सी है, तो एक नदी जो है ये काली नदी भी है। वही यहाँ पे इस फैक्ट्स में कहा गया है कि जो काली नदी है उत्तराखंड राज्य के चार प्रमुख नदियों में से एक है और इस कारण से इसे जो उत्तराखंड के राज्य चिन्ह में भी दर्शाया गया है। डन हुआ ये फैक्ट्स आपको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट फैक्ट्स की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट फैक्ट्स क्या कह रहे हैं कि सरयू नदी, जो सरयू नदी है वो काली की सबसे बड़ी सहायक नदी, बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। क्या कहा है, काली नदी की जो सबसे बड़ी सहायक नदी है वो कौन है, सरयू नदी है। डन हुआ ये पॉइंट, ठीक है। इसके अलावा जो है आपको ये पता होने चाहिए कि जो धौली गंगा है, गोरी गंगा है, चमेलिया, रामगुण, लधिया, अन्य ये सारे क्या है, इसकी सहायक नदियां हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता है दोस्तों कि जो रामगुण है ये किसकी सहायक नदी है, तो आपको पता होना चाहिए किसकी, काली नदी की सहायक नदी है। डन है, तो ये आपको जो है सबको याद रखना है डिटेल से, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट फैक्ट्स की तरफ। नदी के तट पर बसे प्रमुख नगर, kali River पढ़ रहे हैं हम, ठीक है। अब इस काली नदी के जो तट पर बसे हुए प्रमुख नगर हैं वो भी हमें पता होने चाहिए, ठीक है। अब कौन कौन से हैं, तवा घाट आपने सुना है, धारचूला हो गया, जौलजीबी हो गया, झूला घाट, पंचेश्वर, टनकपुर, बनवसा तथा महेंद्र नगर एटसेट्रा। तो ये जो इम्पोर्टेंट जो नगर हैं ये इस काली न, काली नदी पर, नदी के तट पर बसे हुए हैं। तो ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है कि टनकपुर जो है किस नदी के तट पर बसा हुआ है, तो आपको पता होना चाहिए काली नदी के। यहाँ से डन हो गया। क्वेश्चन दूसरे तरीके से भी बन सकता है कि काली नदी के रिवर पर कौन सा नगर बसा हुआ है, तो इनमें से एक दे देंगे और तीन कुछ और नगर के नाम दे देंगे, ठीक है। तो आपको पता होना ज़रूरी है। तो ये आपका डन हुआ ये फैक्ट्स, ठीक है। चलिए आगे मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट फैक्ट्स की तरफ। बहुत ही इंपॉर्टेंट अब आपके सामने आ रहा है, इसको अपने बड़े ध्यान से समझना है, ठीक है। प्रवाह बता रहे हैं हम, प्रवाह मतलब जो ये kali River है कहाँ से कहाँ तक जा रही है और किस किस जगह से होके जा रही है, कौन कौन से इसके साथ मिल रही है, ये सारे फैक्ट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे कि 1816 की जो संगोली की संधि के अनुसार आपको पता होगा कि 1816 में क्या संगोली की संधि हुई थी, ठीक है।
जिस जब 1816 में जो है नेपाल ने इस पर हस्ताक्षर किए थे, ठीक है, 1816 संगोली की संधि। तो उसी में जो है उसके अनुसार जो है काला पानी से आगे यह नदी जो है भारत तथा नेपाल के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है। ये जो 1816 की जो संगोली की संधि हुई थी, इसमें ये कहा गया कि ये जो नदी है, ये नदी जो आ रही थी, इसके जो इधर है वो उत्तराखंड की सीमा है और ये जो है ये हमारी नेपाल हो गया, ठीक है। तो ये इसके ये बीच में आ गई ये हमारी काली नदी, डन हो गया यहाँ से। तो ये क्या कर रही, ये सीमा बना रही है भारत और नेपाल के बीच में। तो डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता है कि भारत तथा नेपाल के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाली नदी का नाम बताइए, तो आपका आंसर क्या होगा, काली नदी। डन हुआ आपका। 1816 की संगोली संधि किस नदी से रिलेटेड है, ठीक है, संबंधित है, तो आपको पता होना चाहिए काली नदी से संबंधित है, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों। तो आपके फैक्ट्स अगर क्लियर हैं तो आप जो है इजीली किसी भी आंसर का, क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं, ठीक है। ये पॉइंट डन हुआ। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे, तवा घाट। जो ये तवा घाट में धौली गंगा नदी जो है काली में दाईं ओर से मिलती है, क्या समझे इस पॉइंट को, इंपॉर्टेंट है। जो ये तवा घाट है, तवा घाट में मिलती है धौली गंगा, ठीक है। ये अब मैं यहाँ पे एक छोटा सा फिगर बना के आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। ये आप देखिए, ये मान लो क्या ये kali River है, ठीक है। अब यहाँ पे आप खुद को खड़ा, ये नीचे की तरफ जा रही है, ठीक है, ये तो आप खुद को खड़ा करेंगे तो इधर आपका कौन सा हाथ है, यहाँ पे आपका बायां है, ठीक है, और इधर क्या हो जाएगा, दायां हो जाएगा, ठीक है। तो क्या बोल रहा है जो काली, ये दाईं ओर से, अब दायां कहाँ, इधर से, यहाँ से आपकी जो है इधर साइड से जो है धौली गंगा नदी इस पे मिल जाती है। किस पे, काली नदी पे। यहाँ से कौन आ रही है, धौली गंगा आ रही है, और कहाँ पे मिल रही है, ये मिल रही है तवा घाट पे। यहाँ से डन हुआ दोस्तों, आपको क्लियर है। तो आपको ये फैक्ट्स यहाँ पे क्लियर हो गया होगा कि जो धौली गंगा नदी है ये काली नदी की जो है राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, यानी कि दाईं ओर से मिलने वाली नदी है ये। क्लियर है, कहाँ पे मिलती है, तवा घाट में। तो ऐसा बन सकते हैं, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि जो धौली गंगा है ये काली नदी से किस जगह पर मिलती है, तो तवा घाट। डन हो गया आपको। चलिए आगे नेक्स्ट फैक्ट्स पे चलते हैं दोस्तों। आगे जो है काली नदी, अब आगे बढ़ रही है काली नदी को हम, ठीक है। आगे काली जो है धारचूला नगर से होकर गुजरती है, ठीक है। अब धारचूला नगर से गुजरती है, ऊपर हमने जाने थे कौन कौन से नगर आ रहे हैं, ठीक है। धारचूला नगर से होकर गुजरती है और जौलजीबी नामक स्थान पर गोरी नदी से मिलती है। इंपॉर्टेंट है ये, बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन इससे बना है डायरेक्ट।
अब क्या होता है, ये जो नदी है, अब एक और यहाँ पे जो है जौलजीबी जगह पड़ती है, जौलजीबी स्थान है, वहाँ पर क्या है, गोरी नदी आके इससे मिलती है। यहाँ स्थान जो है वार्षिक मेले के लिए भी जाना जाता है, आपने सुना होगा जौलजीबी नामक वहाँ पे जो है मेला भी लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या क्लियर हुआ, इस फैक्ट से आपको क्या जानकारी मिली? इस फैक्ट से हमें ये जानकारी मिली कि ये जो जो नदी है काली नदी आगे निकलती है धारचूला नगर से होकर जब आगे जाती है तो एक जौलजीबी नामक जगह मिलती है और उस जगह पे क्या होती है, गोरी नदी आके जो है काली नदी से मिलती है। तो ये जो जौलजीबी ये कहाँ है, पिथौरागढ़ में। तो आपका बहुत बार ऐसा क्वेश्चन आपने देखा होगा कि गोरी और काली नदी का संगम स्थान कहाँ है, तो आपका आंसर क्या होगा, जौलजीबी पिथौरागढ़। क्लियर हुआ दोस्तों, बहुत बार आपने ये क्वेश्चन देखा भी होगा। तो डन हुआ, मूव करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट जो हमारा फैक्ट है दोस्तों उसको हम यहाँ पे देखेंगे। अब आगे बढ़ाते हैं हम इस रिवर को। काली में जो है बाईं ओर से चमेलिया नदी नेपाल की गुरंग हिमालय पहाड़ियों से दक्षिण पश्चिम में बहने के बाद मिलती है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आ गया, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। चमेलिया नदी ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसको आप डबल स्टार कर लीजिएगा, ठीक है। क्या है, अब ये जो चमेलिया नदी है ना, ये नेपाल से होके आती है और क्या होती है, इससे मिल जाती है, kali River से बाईं ओर से मिलती है। मैंने बताया था इधर बायां और दायां, तो यहाँ से जो होके आ रही है ये क्या है, इसका नाम चमेलिया रिवर है। और कहाँ से आ रही है, नेपाल से होके आ रही है और किससे मिल जाती है, kali River से यहाँ से मिल जाती है। डन हो गया आपका, क्लियर है। तो ये आपको पता होना चाहिए, क्लियर है। काली जो है बाईं ओर से आ रही है, चमेलिया नदी है इसका नाम, और नेपाल की कहाँ से, गुरंस हिमल पहाड़ियों से आ रही है। दक्षिण पश्चिम बहने के बाद ये यहाँ से मिल जाती है। ये फैक्ट्स आपको डन हुआ। तो डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है कि जो चमेलिया नदी है वो किस देश से, या आपको डायरेक्ट पूछा जाती है कि नेपाल की जो चमेलिया नदी है किस नदी के साथ मिल जाती है, तो आपका आंसर होगा kali River. डन हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद जो है नदी पंचेश्वर पहुंचती है। कहाँ पहुंचती है, पंचेश्वर। ऊपर हमने समझा था कि ये एक स्थान है पंचेश्वर में। अब पंचेश्वर ये नदी पहुंच गई, जहां इसमें दाईं ओर से क्या होती है, सरयू नदी आकर मिलती है। अब यहाँ पे आपका डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है कि जो ये सरयू नदी है ये kali River से कहाँ पे मिलती है, तो आपका आंसर क्या होगा, पंचेश्वर। डन हो गया। इसके बाद जो है नदी पंचेश्वर पहुंचती है, जहाँ पे क्या होती है, दाईं ओर से, ये और दाईं और बाईं भी आपको पता होना चाहिए, राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है लेफ्ट बैंक पूछी जाती है, इसकी दाईं ओर से मिलने वाली है बाईं से, ठीक है। तो ये भी आपको अपने फैक्ट्स बताने, लास्ट में आपको पूरा फिगर मैं आपको बना के दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। तो आप यहाँ पे समझिए अभी, ठीक है, क्या कह रहा है कि दाईं ओर से क्या होती है, सरयू नदी इस पे आकर मिल जाती है। कहाँ पे मिलती है सरयू नदी, पंचेश्वर में। क्लियर हो गया। सरयू जो है काली की सबसे बड़ी सहायक नदी है, ये हम ऊपर भी डिस्कस कर चुके हैं। तो जो काली नदी है इसकी जो सबसे बड़ी सहायक नदी है सरयू नदी हो जाती है। डन है। पंचेश्वर के आसपास के क्षेत्र को काली कुमाऊं भी कहा जाता है। देखिए दोस्तों, मैंने, मेरा टारगेट यही नहीं कि आपको बस नदी के बारे में बताऊं, इसके अलावा जो एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी बन रहे हैं वो भी मैं आपको यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो समझिएगा दोस्तों कितनी इंपॉर्टेंस है, वीडियो को एंड तक देखना आपके लिए कितना ज़रूरी है, आप इस चीज़ को समझ सकते हैं। सिर्फ 25 और 30 मिनट का ही लेक्चर है, आप अगर अगर 25 से 30 मिनट अगर नहीं दे सकते हैं दोस्तों तो आप जाइए किसी किताब पे देखिएगा, आपको अगर आपको इतने फैक्ट्स एक बुक पे कहीं मिल जाए तो मुझे भी उस बुक का नाम ज़रूर बताएं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या है इसमें, ये आपका डन हो गया कि नदी जो है ये पंचेश्वर पहुंचती है और पंचेश्वर में सरयू नदी से मिल जाती है, और सरयू नदी क्या है, काली नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। पंचेश्वर के आसपास के क्षेत्र को किस नाम से भी जाना जाता है, काली कुमाऊं के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ तक डन हो गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट फैक्ट्स की तरफ। क्या कह रहा है कि जो काली नदी जो है जोगबुद्धा घाटी, वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको ट्रिपल स्टार कर लीजिए आप, ठीक है। जोगबुद्धा घाटी के पास जब ये पहाड़ों से नीचे मैदान की तरफ उतरती है तो जहां इसे दाईं ओर से लाडिया, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, दाईं ओर से तो लाडिया और बाईं ओर से क्या रामगुण नदी आकर मिलती है। ये मान लो ये है हमारी kali River, और क्या बोल रहा है दाईं ओर से, ये इसका दाईं ओर से कौन आ रही है लादिया, और यहाँ बाईं ओर से कौन आ रही है रामगुण, ठीक है। तो ये नदी इनसे यहाँ पे आके मिल रही है, तो ये दो भी इसकी क्या हो गई, सहायक नदियाँ हो गई। तो ये आपको डन हो गया। यहाँ पे कहाँ से आ रही है, जोगबुद्धा घाटी के पास की बात हो रही है, ठीक है। जब मैदानों पर उतरती है ये, पहाड़ों से जब नीचे को आती है ये, तो तब यहाँ पे क्या हो रही है, दाईं ओर से लादिया और बाईं ओर से रामगुण। मैं बार बार रिपीट इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपका जो इस वीडियो के साथ साथ आपको लर्न भी होता चला जाए, ठीक है। तो डन हो गया। नदी आकर मिलती है यहाँ पे। इसके बाद जो इसे शारदा के नाम से जाना जाता है। डन हो गया, यानी कि आपको क्लियर यहाँ से होगा। जोगबुद्धा घाटी के जब पास जब पहाड़ों से नीचे मैदान को ये उतरती है तो दो नदियाँ, दो ट्रिब्यूटरी इससे मिल जाती है। कौन कौन सी, एक जो दाईं ओर से लाडिया मिलती है और बाईं ओर से रामगुण नदी आकर इससे मिलती है। उसके बाद जो इसको शारदा नाम से जाना जाता है। बताइए यहाँ तक अगर आपको कोई डाउट है तो ज़रूर मुझे बताइए कमेंट करके, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट फैक्ट की तरफ। नेक्स्ट फैक्ट क्या कहता है दोस्तों, सिंचाई और जल विद्युत ऊर्जा के लिए बनाया जा रहा पंचेश्वर बांध।
बस डायरेक्ट अगर ये पूछे जो पंचेश्वर डैम किस रिवर पर है, पंचेश्वर बांध, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? काली नदी आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप डेटा, ये जो है नेपाल के साथ संयुक्त तो बनाया जा रहा है, ठीक है। पंचेश्वर डैम जो है भारत और नेपाल के साथ बनाया जा रहा है, तो हमारे उत्तराखंड का है, ठीक है। तो शीघ्र ही जो ये सरयू काली नदी पर बनाया जाएगा, तो ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे आप जब हम डैम को डिटेल से पढ़ेंगे वहाँ पे आपको क्लियर होगा, पर अभी हमारे ये टॉपिक चल रहे हैं तो इसको भी हम नहीं छोड़ सकते थे। यहाँ तक आपको डन हुआ है दोस्तों। इसके अलावा अब देखो कैसे कैसे क्वेश्चन बनेंगे। अगर आपसे कभी ऐसा क्वेश्चन बन गया कि डैम ऑफ शारदा रिजर्वियर, ठीक है, शारदा रिजर्वियर डैम किस नदी पर बना है, तो आपका आंसर क्या आएगा? आपको पता है कि शारदा जो डैम नाम से बनाया गया, शारदा तो काली नदी को कहा जाता है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? काली नदी हो जाएगा। डन हो गया। अगर आपका एक क्वेश्चन बनेगा कि चमेलिया हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, क्या बोला मैंने? मैंने बोला चमेलिया हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट किस नदी पर बनाया गया है, तो आपका आंसर क्या होगा? चमेलिया नदी क्या है? अभी हमने पता नेपाल से आने वाली है जो, ठीक है, तो किस नदी पर बना है? आपका आंसर क्या होगा? काली नदी पर होगा। यहाँ तक आपके फैक्ट्स मेरे हिसाब से क्लियर हो जाने चाहिए दोस्तों। इतने ही इसमें जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स बनते हैं वो मैंने आपको सारे बताने की कोशिश करी है। तो अब मैं आशा करता हूँ आप सभी से कि आपका जो ये काली नदी है ये आपको अच्छे से समझ आ गया होगा और इससे आपका कुछ भी अगर कोई क्वेश्चन बनता है तो वो आपसे नहीं छूटना चाहिए। डन है दोस्तों। अब मैं आपको थोड़ा सा फिगर बना के दिखाता हूँ ताकि आपको कोई डाउट ना रहे। ये आई हमारी दोस्तों कौन सी रिवर है? ये काली नदी है। अब यहाँ पे जो है ये इसको बोलते हैं, ये इसकी लेफ्ट बैंक हो गई और इसके राइट बैंक हो गई, यानी कि बाईं सहायक नदियाँ और ये इसकी दाईं सहायक हो गई, ठीक है, यहाँ से दाईं। अब क्या क्या हो रहा है, मैंने बोला था जो धौली गंगा है, क्या है धौली गंगा, वो इसके दाईं से मिल रही है। इसमें कौन सी? धौली गंगा जो इसके दाईं से मिल रही है। और इसके अलावा मैंने जो बोला था गोरी गंगा, वो इधर से आती है दोस्तों, ठीक है, ये इसकी बाईं है जो है गोरी गंगा। ये आपको पता है कहाँ पे मिल रही है, ये जौलजीबी पिथौरागढ़। तो यहाँ ये काली है, काली और गोरी का संगम स्थान जौलजीबी पिथौरागढ़ पड़ा है। चमेलिया भी जो है इधर से पूरब से आती है नेपाल से, और ये भी यहाँ पे इससे साथ मिल जाती है। तो आपको ये पता होना चाहिए चमेलिया रिवर ये कहाँ से आ रही है, तो नेपाल से आ रही है, ठीक है। और इसके अलावा जो आपने दो रिवर और पढ़ी थी, जो दो सहायक नदी लधिया और रामगुण, बहुत इंपॉर्टेंट है, लधिया और रामगुण। इस तरीके से आपको ये फिगर को अपने तरीके से बनाना है, मेरे तरीके से नहीं, अपने तरीके से बनाना है और सारी नदियों को इसमें दिखाना है अपने जो आपके नोट्स है, ठीक है। तो इस तरीके से आज के इस लेक्चर में हमारा दोस्तों सिर्फ मेरा यही बताने का टारगेट था कि हमारे ये पहला लेक्चर है ज्योग्राफी में, जिसमें हम आज जो है क्या इसमें डिस्कस करा, उत्तराखंड की रिवर्स को हमने यहाँ पे समझा था और एक ही नदी को आज मैंने यहाँ पे डिस्कस करा, काली नदी। तो ऐसे ही हम एक एक नदी को डिटेल से समझेंगे दोस्तों, और कोई भी जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनते हैं वो मैं सारे आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो आपको ये सारे फैक्ट्स पते होने चाहिए, इसकी कौन-कौन सी सहायक नदी है, कहाँ-कहाँ से निकल रही है, वो मैंने बताने की कोशिश करी है। इवन की राज्य चिन्ह में कौन सी नदी, इसके बारे में भी हमने डिटेल्स, इतना डिटेल आपको किसी भी बुक पे नहीं मिलेगा। अगर मिलेगा तो, तो मुझे भी ज़रूर बताइए। वीडियो आपको कैसा लगा है मुझे ज़रूर बताइए कमेंट करके। मुझे नहीं पता चलता है कि आपको पसंद आ रहा है या नहीं आ रहा, आपके लाइक्स और कमेंट्स से ही मुझे पता चलेगा। और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट दोस्तों, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर ले चैनल को, बेल आइकन ज़रूर बताएं, दबा दें ताकि आपको पता चले कि नई वीडियो आ गई है। और इससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है दोस्तों, मैक्सिमम लोगों को शेयर करना है, ठीक है। तो ये जो फ्री कोर्स चलाया जा रहा है ये सभी के लिए चलाया जा रहा है जो पेड क्लास नहीं ले पा रहे हैं। तो दोस्तों यही मेरा टारगेट है, जो, जो भी पेड कोर्स नहीं ले पा रहे हैं तो उन सभी तक मेरे ये जो फ्री कोर्स चलाए जा रहे हैं उन तक ये वीडियो ज़रूर पहुँचे, ठीक है। तो अपना जो है योगदान ज़रूर दें और सभी तक ये जो है, अ, मैक्सिमम अपने व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टा, जहाँ पे भी आप सोशल मीडिया में शेयर कर सकते हैं वीडियो को, वहाँ पे आप इन वीडियो को शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, लेक्चर नंबर थर्ड में, ठीक है। Thanks for watching and thank you.